हेलो दोस्तों, welcome to main point study. So आज हम करने वाले हैं CBSE का ऑफिशियल सैंपल क्वेश्चन पेपर समाजिक विज्ञान का, यानी हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए करने वाले हैं इसमें, ठीक है। और ये क्लास टेंथ के लिए, जैसे कि आपको पता है ट्वेंटी ट्वेंटी वन का सेशन है ये, और term 1 के लिए हमारे क्वेश्चन जो है वो MCQ आएंगे। तो वही CBSE ने एक official sample question paper upload किया है, ठीक है। पर दिक्कत क्या है, दिक्कत यह है कि CBSE हिंदी में अपलोड नहीं करता। हिंदी मीडियम वालों की उन्हें कोई टेंशन नहीं है, कोई चिंता नहीं रहती, तो हिंदी में अपलोड नहीं करता, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे मेरे से बोल रहे थे कि सर क्वेश्चन को आप हिंदी में कन्वर्ट करके हमको बताओ। देखो मेरे को इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बट बात यह है कि ये सारे क्वेश्चन मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूँ। मैंने दो बार हर एक क्वेश्चन देखा है और ये सारे के सारे क्वेश्चन जो मैंने MCQ की, मैं खुद हैरान हूँ, इतने सारे क्वेश्चन जो हैं वो जो मैंने वैसे मेरे को कंफर्म पता था क्योंकि मैंने हर एक लाइन से MCQ बनाए थे, हर एक लाइन से मैंने MCQ बनाए थे। तो वो जो मैं MCQ की वीडियो है उसमें पहले ही सारे के सारे जो MCQ हैं ये वाले वो कवर हो चुके हैं, बल्कि ज़्यादा ही हैं। मैंने इसमें सिर्फ साठ क्वेश्चन है, उसके अंदर मैंने हर एक चैप्टर में से सौ MCQ बनाए थे, जिसमें असर्शन और रीज़न, जिसको अभिकथन और तर्क वाले क्वेश्चन कहते हैं, ठीक है, और अपने नॉर्मल MCQ हो गए, अपने केस स्टडी वाले MCQ हो गए, वो सारे के सारे अपलोड किए हैं। उन सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो कवर कर लोगे तो ये पहले से ही कवर है, ठीक है। थोड़े सा लाइन ऊपर नीचे है, जैसे कि इसमें एग्जाम्पल मान लो कांता का पूछ रखा है केस स्टडी वाले क्वेश्चन में, उसमें मैंने वरुण लिख रखा है ऐसे, ठीक है, वो तो मैंने अपनी मर्जी से नाम डाला था, बट सब कुछ सेम है, मैं आपको बता दूं, ओके। और अगर मैं डायरेक्टली पीडीएफ दे दूंगा ना तो बच्चे डायरेक्टली पीडीएफ की तरफ ही भागेंगे। मेरी बात सुनना, मेरे को पीडीएफ देने में कोई कन्वर्ट प्रॉब्लम नहीं है, मैं चाहता इसको हिंदी में कन्वर्ट करके आपको डायरेक्टली पीडीएफ दे देता, बट इससे कुछ फ़ायदा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो साठ क्वेश्चन इसमें है ज़रूरी थोड़ी ना कि डिट्टो आएंगे, और ये तो कंफर्म है कि जो ये इसमें दे रखे हैं क्वेश्चन वो डिट्टो उठ के नहीं आएगा, ये बात तो आपको भी पता है। तो इससे अच्छा है कि हम इसे समझ लें, है ना। तो इसीलिए ही मैंने इसकी वीडियो बनाई है। देखो पहली बात बता रहा हूँ, एक घंटे से ज़्यादा की ऊपर की वीडियो जाएगी ही जाएगी, क्योंकि मैं हर एक क्वेश्चन समझाऊंगा और साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि इस क्वेश्चन से अलग क्वेश्चन कौन सा पूछा जा सकता है। जैसे कि मैं हिंदी में बताऊंगा, डोंट वरी। पहला क्वेश्चन है कि याद होगा आपको कि एक संगठन बनाया गया था, सीक्रेट सोसाइटी बनाई गई थी, जिसका नाम था यंग यूरोप। किसने बनाई थी वो? जसेपे मजीनी ने बनाई थी, ठीक है, लिखा है जसेपे मजीनी ने बनाई थी। और उसने एक और सीक्रेट सोसाइटी, ठीक है, गुप्त संगठन बनाया था जिसका नाम था यंग इटली, ठीक है। तो ऐसे भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इसमें यंग यूरोप लिखा है, वहाँ पर यंग इटली पूछा जा सकता है आपसे, दोनों का ही गसेपे मजीनी है। और एक और चीज़ दिखाता हूँ आपको, ठीक है, आप ये क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, ठीक है, इसमें ना कुछ फसलें दे रखी हैं, जैसे ग्राउंड नट्स यानी जो हमारी मूंगफली वगैरह हो गई, टी तो पता ही है आपको, चाय की, कॉफ़ी हो गई, और शुगर केन यानी गन्ना हो गया। इनके सामने ना कुछ राज्यों के नाम लिखे हुए हैं, ठीक है। तो इसमें से आपसे ये बोला गया है कि कौन सा ऐसा, ऐसी फसल है और उसके सामने बिल्कुल सही वो राज्य लिखा है जिसमें सबसे ज़्यादा उत्पादन उसी फसल का होता है, ठीक है। तो इसमें देखो सबसे करेक्ट जो है वो कॉफ़ी है। कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक जो है राज्य इंडिया के अंदर वो कर्नाटका है, ठीक है। बाकी सारे गलत लिखे हुए हैं, बट फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर ग्राउंडनट मूंगफली की बात करें तो वो गुजरात में सबसे ज़्यादा उगाया जाता है। टी की बात करें तो वो हमारे असम में सबसे ज़्यादा उगाया जाता है, कॉफ़ी वगैरह। और शुगर केन गन्ने की बात करें तो वो यूपी में। और ये तो कॉमन सेंस से भी आप बता सकते हो क्योंकि अगर हम यूपी में देखें तो सबसे ज़्यादा गन्ने की या चीनी की मिली हमें दिखाई देने के लिए मिलती है, ठीक है जी। आई होप ये बात आपको समझ आ गया हो, ठीक है। तो इसलिए हम सारे के सारे क्वेश्चन यहाँ पर कवर करेंगे और आपको किसी भी टेंशन, किसी भी क्वेश्चन को लेकर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी कोई दिक्कत आए तो कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है, ठीक है, आप क्वेश्चन पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। और इसमें तो क्वेश्चन नंबर भी लिखा हुआ है तो कोई दिक्कत आएगी नहीं आपको, ओके। तो पहले तो देखो, जैसे ही मैंने आपको सिलेबस बताया था ना क्लास टेंथ का, तो एक बात मैंने आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दी थी कि 40 नंबर का आपका पेपर तो है, बट ये मत समझना कि 40 ही MCQ आएंगे। और ये बात सच भी साबित हुई, 40 MCQ नहीं आएंगे, उससे ज़्यादा ही देखने के लिए मिलेंगे आपको, ओके। 90 मिनट्स हैं आपके आपके पास। और मैं आपको बता दूं चार सेक्शन में डिवाइड होगा, खंड ए, खंड बी, खंड सी, खंड D, section A B C D. Section A में टोटल 24 क्वेश्चन होंगे, आपको 20 करने हैं, अटेम्प्ट करने हैं 20, कोई भी 20 आप अटेम्प्ट कर सकते हो। सेक्शन बी में आपके 22 क्वेश्चन है, आपको अठारह अठारह अटेम्प्ट करने हैं। अगर सेक्शन सी की बात करें तो इसमें 12 क्वेश्चन है, केस स्टडी यानी केस बेस्ड क्वेश्चन है, जिसमें से आपको 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है, पर केस, यानी मतलब छः छः क्वेश्चन दे रखे होंगे केस स्टडी के, तो उसमें आपको पाँच पाँच करने हैं, यानी फाइव क्वेश्चन पर केस, ठीक है। अगर बात करें हम सेक्शन डी की, तो उसमें टोटल दो मैप है और दोनों के दोनों मैप के क्वेश्चन करने हैं। सब क्वेश्चन की इक्वल मार्किंग है और कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी आप तुक्का भी आराम से भेड़ के आ सकते हो। बट तुक्का <laughs> भेड़ने का मतलब ये नहीं होता कि आप आंख बंद करके मार्क करो, पढ़ना क्वेश्चन, एलिमिनेशन मेथड जो गलत गलत लगे आपको, जो बिल्कुल ही गलत लगे, जैसे कि आपसे संसाधनों के बारे में पूछ रखा है और आपको श्रीलंका के बारे में लिख रखा है, ठीक है, तो आपको पता है श्रीलंका में तो पावर शेयरिंग यानी जो हमने सत्ता की साझेदारी पढ़ी थी वो उसमें आया था श्रीलंका, तो, तो ये तो बिल्कुल आंसर नहीं हो सकता, तो इसको हटा दो। ऐसे उसके बाद जो बचे उसमें से तुक्का भेड़ो, ऐसे करना है आपको, ठीक है। यहाँ तक बात आपको समझ आ गई। तो चलो जी शुरू करते हैं। जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए मैं एसएसटी का जो जो चैप्टर आ रहा है उसके सौ से ज़्यादा MCQ अपलोड कर चुका हूँ, पर्टिकुलर चैप्टर के, कृषि के अलग किए हैं, संसाधन एवं विकास के अलग किए हैं, तो उन सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या वीडियो के एंड की या ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगा, या एंड स्क्रीन पे वीडियो जब खत्म होने वाली होगी तब भी मिल जाएगा। एंड स्क्रीन पे देखोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि ये सारे के सारे क्वेश्चन भी आपके क्लियर हो जाएंगे, ओके।
चलो जी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता चुका हूँ, यंग यूरोप जो है वो एक गुप्त संगठन जो था वो किसने बनाया था? गसेपे मजीनी ने बनाया था, ठीक है। चैप्टर नंबर वन है ये हमारे इतिहास का। और एक यंग इटली नाम से भी था, वो भी गसेपे मजीनी ने बनाया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, that is act of union. Hindi में भी इसे एक्ट ऑफ यूनियन ही कहते हैं। अब ये एक्ट ऑफ यूनियन क्या है, याद होगा आपको क्या ना, सोलह सौ अठासी यानी सिक्सटीन एटी एट में क्या किया था, जो इंग्लिश जो हमारा संसद था ना, उसने मोनार्क यानी राजा को हटा दिया था और अपनी सत्ता कायम कर दी थी। ध्यान से मेरी बात सुनना, ये मैं अपने United Kingdom of Great Britain की बात कर रहा हूँ, यूके की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ब्रितानिया जिसे बोलते हैं उसकी बात कर रहा हूँ। तो हुआ क्या था कि जो हमारा पार्लियामेंट था यानी जो संसद था ना, हमारे इंग्लिश संसद था इंग्लैंड के अंदर, उसने क्या किया था, वहाँ का जो राजा था उससे पावर छीन ली थी और बहुत शांति से छीनी थी, कोई खून खराबा नहीं हुआ था। अब मैं ये क्यों बता रहा हूँ कि खून खराबा नहीं हुआ था, क्योंकि ये नीचे भी क्वेश्चन आएगा, है ना। तो उसके बाद क्या हुआ था, सत्रह सौ सात के अंदर एक साइन हुई थी, एक संधि साइन हुई थी जिसे बोला जाता है एक्ट ऑफ यूनियन, जिसके तहत क्या किया गया था, स्कॉटलैंड को इंग्लैंड के अंदर मिला लिया गया था और United Kingdom of Great Britain बनाया। तो आपसे यही पूछा गया है कि जब एक्ट ऑफ यूनियन साइन हुआ था सत्रह सौ सात में तो उसका क्या परिणाम निकला। तो मैं बता दूं उसके बाद जो United Kingdom of Great Britain है यानी यूके जो है वो बना था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं, ज़ोलवरीन। ज़ोलवरीन आपको याद है ना, एक शुल्क संगठन था, ठीक है, शुल्क संघ था, ठीक है। तो जो ज़ोलवरीन था वो कौन से साल में बनाया गया था, अट्ठारह सौ चौंतीस में बनाया गया था। आई होप आपको ये बात याद हो। और अट्ठारह सौ चौंतीस में बनाया गया था और वो किसने बनाया था, इसमें से चार लाइनें लिखी हुई है, ठीक है, कि जो प्रूशियन ने बनाया था, ठीक है, जो एक मतलब ये सारे के सारे पॉइंट इसमें जो भी बातें लिखी हुई है इंग्लिश में भी पढ़ सकते हो, ऐसा नहीं है कि इंग्लिश वाले हिंदी मीडियम वाले बच्चों को इंग्लिश नहीं आती, बट इसका कोई लेना देना नहीं है। मैं बता दूँ इसमें से कौन सा पॉइंट सही है, इसमें से पॉइंट सी सही है। एक्चुअल में जो ज़ोलवरीन है वो अट्ठारह सौ चौंतीस में बनाया गया था और वो प्रूशिया के इनिशिएटिव से यानी प्रूशिया की पहल से, प्रशा जिसे बोलते हैं, प्रशा की पहल से बनाया गया था। ये कस्टम यूनियन है यानी शुल्क संघ है जो कि प्रूशिया यानी प्रशा की पहल से बनाया गया था। ओके, बाकी सारे के सारे पॉइंट गलत हैं, इसमें सिर्फ यही बात आपको याद रखनी है। और कब बनाया गया था ये भी आपसे पूछा जा सकता है, अट्ठारह सौ चौंतीस में। तीसरा क्वेश्चन है कि आपको याद होगा कि एक हमने पढ़ा था कि एकीकरण, जर्मनी का एकीकरण हमने पढ़ा था, यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी, ठीक है। तो आपको याद होगा कि प्रूशिया की आर्मी जो थी वो जर्मनी को यूनिफाइड करवाने के लिए, उसको एकीकरण करवाने के लिए उसका, उसने तीन लड़ाइयाँ लड़ी थी। तीन लड़ाइयाँ किस किस के साथ लड़ी थी?
तो तीन लड़ाइयाँ उन्होंने लड़ी थी ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस के साथ, ठीक है। ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस के साथ, ये याद रखना। सात साल तक तीन वॉर लड़ी थी उन्होंने, और उसके बाद जाकर जो प्रशा था वो जीत गया और जो हमारा जर्मनी है उसका एकीकरण हो गया। और जो प्रूशिया का राजा था, प्रशा जिसे कहते हैं, प्रूशिया प्रशा समझ जाना इतना तो, तो उसका जो राजा था जिसका नाम था विलियम, काइजर विलियम वन, वो जाकर किंग बना हमारे जर्मनी का भी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीसवीं शताब्दी में लोग जो हैं ये कह रहे थे कि जो हमारी मार्केट है, जो बाज़ार है, उसमें आज़ादी होनी चाहिए, यानी कोई भी बाज़ार में कोई भी चीज़ बेच सके और कोई भी चीज़ खरीद सके, उसकी आज़ादी होनी चाहिए, ठीक है। बाज़ार में किसी भी तरीके की बंदिशें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इस चीज़ को क्या कहा जाता है? रोमानीकरण, पहला वाला रोमानीकरण है, दूसरा उदारीकरण, ठीक है, तीसरा आपका सोशलिज्म जिसका कोई लेना देना नहीं है, चौथा भी आपका रैशनलिज्म, इसका भी कोई लेना देना नहीं है। तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर है उदारीकरण। उदार का मतलब ही होता है आज़ादी, ठीक है। उदारीकरण जैसे इसमें लिखा है ना लिबर, आपको दिख रहा होगा लिबरलिज्म लिखा है, इसका आंसर वैसे बी है, तो लिबरलिज्म लिखा है। तो लिबरल मैं बता दूं, लिबरल का मतलब ही होता है उदार, ठीक है। लिबरल का मतलब ही होता है आज़ादी, लैटिन वर्ड है एक, ठीक है। तो बेसिकली जो लिबरल लोग थे वो बढ़ने लगे थे नाइनटीन सेंचुरी में, ठीक है, उन्नीसवीं शताब्दी में। और उनकी क्या सोच थी, उनकी ये सोच थी कि जी आज़ादी होनी चाहिए अलग अलग टाइप की, ठीक है। उनकी कुछ सोशल सोसाइटी को लेकर मांगे थी और ये सारी की सारी मांगे थी उनकी, ठीक है, ये सारी की सारी बातें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स कि चूज़ द करेक्ट मैच, मतलब वही बताना है फसलों के बारे में मैं आपको बता चुका था, बार बार रिपीट करने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। चलो <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पीस ऑफ लैंड, मतलब मैं आपको बताता हूँ, जो ज़मीन एक साल से पाँच साल के लिए खाली छोड़ी गई होती है, ठीक है, आ, उसको एक साल से पाँच तक साल तक जो ज़मीन खाली छोड़ी गई होती है जिस पे खेती नहीं की गई होती, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं प्रतिभूमि। याद है ना आपको, प्रतिभूमि कहते हैं। और जो पाँच साल से ज़्यादा के लिए खाली छोड़ी गई हो उसे क्या कहते हैं, वो आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। उसका वैसे एक नाम नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि जैसे मैंने प्रतिभूमि बता दिया तो ऐसा कोई नाम नहीं है उसका, ठीक है। ये वैसे हमारा कृषि चैप्टर है, चैप्टर नंबर फोर हमारी भूगोल का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ बानवे के अंदर हमारी एक सम्मेलन हुआ था, ठीक है। उस सम्मेलन में हमने बात करी थी कि हम कैसे अपने एनवायरनमेंट को सेव कर सकते हैं, ठीक है, अपने एनवायरनमेंट को कैसे सेव कर सकते हैं। और नाइनटीन नाइन्टी टू में हुई थी, ठीक है। तो वो इसमें से किससे रिलेटेड है, कहाँ और क्यों हुई थी वो सम, मतलब कहाँ हुई थी और उसका नाम क्या था। तो मैं बता दूं, हमारा वो पृथ्वी सम्मेलन कहा जाता है जो नाइनटीन नाइन्टी टू जून के टाइम में हुआ था, वो रियो डी जेनेरियो जो कि ब्राज़ील के अंदर है, वहाँ पर हुआ था। और उसमें ही एनवायरनमेंट कि हमारा पर्यावरण को नुकसान ना पहुँचे, सारी की सारी बात की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक रिलीफ फीचर है, ठीक है, यानी हमारे एक कह सकते हो हमारे भारत में एक ऐसी चीज़ है जैसे पहाड़ होते हैं, नदियाँ होती हैं, ऐसी एक ऐसा ही रिलीफ फीचर है। रिलीफ फीचर का मतलब ये होता है कि जो भौतिक हमारी संपदा होती है, भौतिक चीज़ें होती हैं ना, ओके, यहाँ तक आई होप ये आपको समझ आ गया हो कि जो भौतिक संपदा होती है, जस्ट अ सेकेंड, थोड़ा सा फीवर हो रहा है, <laughs> ठीक है, मेरे को कभी भी छींक भी आ सकती है, तो आप थोड़ा सा मैनेज कर लेना, ओके। तो India has under the variety of the relief feature, आपको पता है इंडिया में अलग-अलग तरह के, अ, भौतिक संपदा एक तरह से आप कह सकते हो, पहाड़ हैं, नदियाँ हैं, पठार हैं, ठीक है, आइलैंड है, द्वीप जिसे बोलते हैं, सारी की सारी चीज़ें। हमारा एक रिलीफ फीचर यानी एक भौतिक च-, च-, जो है वो उस, वो उसकी वजह से क्या होती है, जो हमारी नदियाँ हैं ना वो पूरे साल बहती है, ठीक है, एक भौतिक संपदा, ठीक है, आप कह सकते हो, उसकी वजह से हमारी जो रिवर है, नदियाँ हैं, वो पूरे साल बहती है। और उसकी वजह से टूरिज़्म यानी एक जगह से दूसरी जगह आते हैं ना टूरिस्ट वगैरह, उनका भी बढ़, उनका भी आना जाना लगा रहता है, और साथ में हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो वो क्या है, देखो आपको पता है, मैंने क्लास नाइन में भी आपने पढ़ा होगा कि है ना, नदियाँ है ना दो टाइप की होती है, एक तो होती है हिमालयन नदियाँ, ठीक है, और नीचे एक होती है कि जो, अ, पेनिनसुला से निकलती है। पेनिनसुला यानी जो वी शेप में बनता है ना, हमारा वी शेप में बनता है, तो वी शेप में जो बनता है, अ, हमारा पेनिनसुला, उससे रिलेटेड होती है। मतलब मेरे कहने का मतलब है कि उस, उस, उसके वहाँ से, यानी ये जो वी शेप का होता है वहाँ से जो नदियाँ निकलती है उसको हम बोलते हैं क्या, पेनिनसुलर रिवर, ठीक है। तो जो पहाड़ों से यानी हमारे हिमालय से निकलती है वो रिवर, वो चौबीस घंटे सातों दिन और तीन सौ पैंसठ दिन उनमें पानी रहता है, ठीक है। तो अब क्या है कि एक बात तो हमें समझ आ गई कि पहाड़ों की वजह से क्या होता है, नदियों में पूरे साल पानी भी रहता है और टूरिज़्म आपको पता है जम्मू कश्मीर वगैरह लोग घूमने के लिए भी जाते हैं, और पहाड़ का इकोलॉजिकल एस्पेक्ट भी है, यानी वो हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका मतलब है, इसका आंसर है डी, माउंटेन्स, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि which of the following human activity has contributed significant in the land degradation. इसमें से किसकी वजह से जो है वो, अ, भूमि निम्नीकरण हो रहा है। चलो अच्छी बात है, मेरे को याद आ गया ये वर्ड, भूमि निम्नीकरण हिंदी में करेक्ट वर्ड है कि भूमि निम्नीकरण इसमें से किस किस वजह से हो रहा है। पेड़ काटने की वजह से, ठीक है। और क्रॉप रोटेशन का मतलब होता है एक फसल के बाद दूसरी फसल उगाने के लिए, ताकि जो ज़मीन की फर्टिलिटी है, ज़मीन की उपजाऊता है वो कम ना हो। जैसे आज मैंने गेहूँ उगाया, ठीक है, अब मैं बार बार गेहूँ उगाऊंगा ना तो मिट्टी की जो उर्वरकता है वो ख़त्म हो जाएगी, तो इसलिए मैं गेहूँ की जगह अब चावल उगाऊंगा। तो ऐसे करके भूमि निम्नीकरण हो रहा है अगर हम ये करते हैं। नेक्स्ट है शेल्टर बेड। बेसिकली आपने एक सुना होगा कि भूमि को क्या होता है कि एक जगह से दूसरी जगह जो सबसे ऊपर वाली परत होती है होती है ना, अपरदन, भूमि अपरदन होता है ना, भूमि अपरदन से बचाने के लिए क्या किया जाता है, ज़मीन पर खेतों के आसपास क्या बनाए जाते हैं, शेल्टर बेल्ट, यानी वो खड़े कर दिए जाते हैं, पेड़ वगैरह खड़े कर दिए जाते हैं कि वो जो सबसे ऊपर वाली फर्टाइल सॉइल है, ठीक है, सबसे ऊपरी परत है मिट्टी की, उसका अपरदन ना हो सके, वो एक जगह से दूसरी जगह ना जा सके। और प्लफिंग यानी वो खेत जोतना। तो इसमें से किसकी वजह से भूमि निम्नीकरण हो रहा है, तो आपको पता है कि पेड़ों को काटने की वजह से भूमि निम्नीकरण हो रहा है। मैं बताता हूँ कैसे। कहा जाता है कि पेड़ जो होते हैं वो अपनी जड़ों से जो आ, मिट्टी होती है उसकी जो सबसे ऊपर वाली फस परत होती है उसको पकड़ के रखते हैं। बट दिक्कत ये है कि जब ये सबसे ऊपर वाली जो परत होती है ये जब आप पेड़ काट देते हो तो इसको पकड़ नहीं पाती, ठीक है, मतलब जो फिर वो मिट्टी ऐसे रहती नहीं है और फिर वो एक जगह से दूसरी जगह जाती रहती है, जिसकी वजह से जिस जगह से वो गई है वो ज़मीन जो है वो उसका निम्नीकरण हो जाता है, उस पर खेती अच्छी नहीं होती या होती नहीं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं कि which one of the following country adopt the majoritarianism in their constitution. मतलब मेजोरिटेरियनिज्म यानी बहुसंख्यकवाद। तो आपको पता है एक देश था, यही हमारे चैप्टर नंबर वन सत्ता की साझेदारी का क्वेश्चन है कि हमारे संविधान के अंदर एक एक देश है जिसने अपने संविधान के अंदर बहुसंख्यकवाद को बहुसंख्यकवाद लेकर आया था, ठीक है। कौन सा देश था? चैप्टर नंबर वन में हमने किसके बारे में पढ़ा था? नेपाल, हमारे भारत के बारे में, श्रीलंका के बारे में, बांग्लादेश के बारे में। तो हमने श्रीलंका के बारे में पढ़ा था। आपको याद है ना, श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद था। उन्होंने क्या किया था, श्रीलंका के लोगों ने या श्रीलंका की सरकार ने, जो सिन्हाला सरकार थी, वो तीन उन्नीस सौ छप्पन में तीन चीज़ें लेकर आई थी। पहला, उन्होंने ये बोल दिया कि आज से जो राजभाषा है वो सिन्हाला होगी, ठीक है, और सिन्हाला का जो धर्म है यानी बुद्धिस्ट धर्म, उनको एज अ राज्य का एक धर्म के उसमें दर्जा दिया जाएगा और उसको प्रमोट किया जाएगा। और साथ ही में जो सिन्हाला लोग बोलने वाले लोग हैं या बच्चे हैं जो कॉलेज में पढ़ते हैं, उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी। ये सारी की सारी बातें बोली गई और ये सारी की सारी श्रीलंका में हुई थी और ये सारी बहुसंख्यकवाद है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर तमिल भी रहते थे, पर तमिल के लिए ऐसा कुछ नहीं कहा गया था, उनके लिए कुछ अच्छा नहीं किया गया था। उनके बच्चों को कॉलेज वगैरह में एडमिशन में बहुत दिक्कतें आती थी क्योंकि वो उनको तमिल बोलनी आती थी, सिन्हाला बोलनी नहीं आती थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, identify the significant reason of power sharing from the following reason. तो जो आपका सत्ता की साझेदारी है वो क्यों इम्पोर्टेंट है? इससे पहला लिखा है कि इससे क्या होता है कि सोसाइटी में और जो है वो खून खराबा कम होता है, ठीक है, उनमें क्या होता है जो भी दिक्कतें होती है वो कम होती जाती है, खून खराबे से रिलेटेड ये सारी की सारी दिक्कतें कम होती जाती है। नेक्स्ट लिखा है कि, अ, सांस्कृतिक, अ, आप कह सकते हो डेवलपमेंट होता है, संस्कृति का विकास होता है, इसका कोई लेना देना नहीं है, बी पॉइंट का तो बिल्कुल कोई लेना, लेना, लेना देना नहीं है। आप पावर शेयरिंग करके संस्कृति का कैसे विकास होगा, ऐसा नहीं है ना, ठीक है। संस्कृति का विकास तो लोगों पे डिपेंड करता है, वो पावर शेयरिंग पे कोई डिपेंड नहीं करता। नेक्स्ट है कि लोगों को स्पेसिफिक राइट दिए जाते हैं, अधिकार दिए जाते हैं, ऐसा नहीं है। पावर शेयरिंग का मतलब होता है पावर को डिवाइड करना सरकारों के बीच में, ठीक है, या किसी ग्रुप ऑफ पीपल के बीच में। तो इसमें का मतलब ये नहीं है कि हम उनको कोई स्पेशल अधिकार दे रहे हैं, ठीक है। चलो जी, ये आपको समझ आ गया, तो ये भी नहीं हो सकता। दूसरा कि किसी पार्टी को, अ, सुप्रीमेसी यानी किसी पार्टी, अ, का एक, अ, वर्चस्व रोकना। अब देखो बात यह है कि अगर किसी देश में सत्ता की साझेदारी है भी नहीं, ठीक है, जैसे कि मान लो हम एग्जांपल लेते हैं, एक देश है, ठीक, ठीक है, वहाँ पर उन्होंने सत्ता की साझेदारी नहीं करी, यानी वहाँ पर सिर्फ एक ही केंद्र सरकार है, बट वहाँ पर, अ, आप कह सकते हो लोकतंत्र है, वहाँ पर वोटिंग होती है, तो अलग-अलग पार्टियाँ इलेक्शन लड़ेगी ना केंद्र सरकार की सीट के लिए, तो आप कह सकते हो और कि वहाँ पर जो है पावर शेयरिंग नहीं है, बट फिर भी वहाँ पर क्या है, एक पार्टी जो है वो सुप्रीमेसी ला सकती है। देखो इसका मतलब क्या है कि जो हमारी पावर शेयरिंग है वो एक पार्टी को, अ, एक पार्टी के वर-, वर्चस्व से रोकती है, बट अगर मान लो वो जो हमने कंट्री ए की बात करी वहाँ पर एक ही पार्टी जीत जाती है तो वर्चस्व तो वैसे ही हो जाएगा। तो पावर शेयरिंग हो या ना हो, एक पार्टी के वर्चस्व से उसका कोई लेना देना नहीं। तो एक्चुअल में इसका आंसर है ए। बेसिकली खून खराबे से और जो कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, जो लड़ाइयाँ होती है, उससे हमें बचाता है पावर शेयरिंग। जैसे हमने श्रीलंका में देखा था, अगर श्रीलंका, जैसे हमने बेल्जियम में देखा था, सॉरी, अगर बेल्जियम जो है वो कर सकता है तो श्रीलंका भी कर सकता था, शांति से सारी बातें निपटा सकता था, बट उन्होंने पावर को शेयर नहीं किया और अब देख सकते हो नतीजा क्या हुआ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेल्जियम में एक तो हमारी केंद्र सरकार थी, एक राज्य सरकार थी और तीसरे प्रकार की सरकार भी थी, उसको क्या कहा जाता है? उसको सामुदायिक, सामुदायिक सरकार यानी कम्युनिटी गवर्नमेंट कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, अ, आपको पता है एक साथ आकर, अ, एक, अ, संघ बनाना, ठीक है, साथ आकर संघ बनाना जो है उसका उदाहरण कौन सा है? ठीक है, इंडिया, श्रीलंका, यूएसए या बेल्जियम। इसका आंसर है सी, यूएसए। ठीक है, साथ आकर संघ बनाना। आपको याद होगा कि जब हमने चैप्टर पढ़ा था, संघवाद चैप्टर पढ़ा था, चैप्टर नंबर 2 सामाजिक विज्ञान का, लोकतांत्रिक राजनीति का 2, तो उसमें हमने देखा था कि साथ आकर संघ बनाने का मतलब क्या होता है कि जब बहुत सारे अलग अलग इंडिपेंडेंट देश साथ में आ जाए और एक एंटिटी की तरह, ठीक है, बिहेव करे, यानी एक ही एक ही आप कह सकते हो एक ही जैसा बिहेव करे, तो उसी को कहते हैं हम साथ आकर संघ बनाना। और इसका उदाहरण है यूएसए। यूएसए में बहुत सारे अलग अलग देश आते हैं शामिल हुए, जैसे कनाडा वगैरह। ये आपने अमेरिका सुना होगा, अमेरिका कोई देश थोड़ी ना है, वो तो कॉन्टिनेंट है, है ना। तो बट क्या है, वो एक कमिंग टुगेदर फेडरलिज्म, यानी साथ आकर संघ बनाने का उदाहरण है, ठीक है। और अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया जो है, इंडिया में अलग-अलग देश नहीं आते, इंडिया में अलग-अलग राज्य हैं, ठीक है। जब बहुत सारे, जब बड़े देश को अलग-अलग राज्यों में बांट दिया जाता है तो इसको कहते हैं, ये इसका उदाहरण है भारत। अब मेरे को नाम याद नहीं आ रहा, अगर आपको याद आ रहा हो कि भारत किसका एक उदाहरण है, जैसे यूएसए कमिंग टुगेदर फेडरलिज्म साथ आकर संघ बनाने का उदाहरण है, वैसे ही आप ये बताना कि भारत किसका उदाहरण है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि आपको याद होगा कि क्षैतिज वितरण था सत्ता का, सत्ता का क्षैतिज वितरण में क्या होता है, उसको क्षैतिज वितरण क्यों कहते हैं। तो आपको पता ही है कि सत्ता का जो क्षैतिज वितरण होता है ना, उसमें जो जितने भी संघ, जितने भी संस्था होती है, जितने भी अंग होते हैं, उन सबके पास सेम पावर होती है, इक्वल पावर होती है। तो इसलिए इसको क्षैतिज वितरण कहा जाता है, क्योंकि क्षैतिज लेवल पे सब इक्वल होते हैं। जैसे यहाँ पर कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका, ये तीनों बराबर होती है, ना कोई किसी से ज़्यादा ना कोई किसी से कम, ठीक है। इसमें देखो पहला पॉइंट लिखा है कि जुडिशरी ज़्यादा पावरफुल होती है, ये गलत है, ज़्यादा पावरफुल नहीं होती, बेसिकली सारी की सारी सेम लेवल पे होती है और इसलिए इसको हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि एक ऐसी सूची जिसपे केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों की दोनों कानून बना सके। यही लिखा है ना कि in India federal system the central and the state have the power to legislate on those. हाँ, तो जिस पे केंद्र सरकार और राज्य सरकार जिन सूचियों पे दोनों कानून बना सके उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं जी समवर्ती सूची, कॉन्करेंट लिस्ट। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। और ये क्वेश्चन है ना आपको अपनी बुक में नहीं मिलेगा, मतलब इसके बारे में इतना ज़्यादा नहीं दे रखा, पर जब मैंने इसकी वीडियो बनाई थी, मैं आपको बता दूं मैंने चैप्टर के एक्सप्लेनेशन की भी विद नोट्स वीडियो बना रखी है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो देखना अगर आपने वो नहीं देखा तो, ठीक है। अगर ये ठक ठक की आवाज़ आ रही हो तो हम रियली सॉरी, रिनोवेशन का काम चल रहा है साथ में। तो इसका आंसर मैं बता दूं, इस पहले क्वेश्चन क्या है वो पढ़ लेते हैं कि जैसे कि आपको पता है जम्मू कश्मीर के पास एक स्पेशल पावर थी पाँच अगस्त नाइन टू थाउजेंड नाइनटीन से पहले, वहाँ पर जाकर आप ज़मीन नहीं ले सकते थे। मान लो आप दिल्ली में, राजस्थान में रहते हो तो आप कहीं भी ज़मीन ले सकते हो जम्मू कश्मीर को छोड़ के। वैसे जम्मू कश्मीर नहीं, और भी कुछ जगह है भारत में जहाँ पर आप ज़मीन नहीं ले सकते। और जैसे जम्मू कश्मीर को तो 370 आर्टिकल के तहत ये पावर मिली थी, वैसे ही एक और राज्य है जिसको तीन सौ सत्तर, तीन सौ इकहत्तर ए के तहत पावर मिली हुई है और वहाँ पर भी आप ज़मीन नहीं ले सकते। और इसके बारे में मैंने आपको बताया था, इसका आंसर है जी नागालैंड। मैं आपको बता दूँ नागालैंड में आप ज़मीन नहीं ले सकते।
ठीक है, क्यों नहीं ले सकते? इसका रीज़न ये है कि वहाँ पर ट्राइब्स के लोग रहते हैं, जनजाति के लोग रहते हैं और वो पसंद नहीं करते, क्योंकि देखो हम मॉडर्न लोगों की एक खासियत होती है, हम जहाँ भी जाते हैं ना उस एरिया को बिगाड़ देते हैं, एनवायरमेंटली बिगाड़ देते हैं ना, तो वो नहीं चाहते कि मॉडर्न लोग वहाँ पर जाएँ, टेक्नोलॉजी लेकर जाए और वहाँ पर उनको दिक्कतें हैं, तो ये ठीक है। तो वो अगर आप जाओगे तो फिर वो गुद्दी नाप देंगे आपकी, तो समझ गए ना आप, तो इसका आंसर है ए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि प्राइमरी सेक्टर यानी जो हमारा प्राथमिक क्षेत्र है इसमें से कौन सा है? बेकिंग करना, हलवा वगैरह जो भी होता है, जो बेकरी शॉप होती है ना वो। आउटसोर्सिंग का मतलब होता है दूसरे के लिए कॉल सेंटर कह सकते हो आप, खेती करना या बैंक वगैरह। तो इसमें से कौन सा है आपको पता ही है कि खेती करना ये आपका प्राइमरी सेक्टर में आता है, यानी प्राथमिक क्रिया में आता है, ये तो बहुत प्राथमिक क्षेत्र की क्रिया में आता है, तो बहुत ईजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट है कि सात या सात से ज़्यादा उम्र के लोग जो पढ़ना जानते हैं, ठीक है, पढ़े लिखे लोग होते हैं, उनको क्या कहा जाता है? उनको साक्षरता दर यानी लिटरेसी रेट कहा जाता है। देखो लिटरेसी, साक्षरता यहाँ भी लिखा है और लिटरेट यहाँ भी लिखा है, तो समझ जाना है, तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, उसको लिटरेट कहते हैं, ठीक है, लिटरेसी रेट कहते हैं कि भारत की टोटल पॉपुलेशन में से सात साल से जितने भी उम्र के ज़्यादा लोग हैं वो एक लैंग्वेज अगर पढ़ना जानते हैं और लिखना जानते हैं तो हम उन्हें लिटरेट कहेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के इसमें से बताओ कि एवरेज इनकम, एवरेज इनकम का मतलब होता है आपका औसत आय। तो औसत आय कैसे निकाली जाती है? औसत आय तो आपको पता ही है कि औसत आय कैसे निकाली जाती है, जब टोटल इनकम एक देश में लोग जितना भी कमा रहे हैं उन सबको प्लस कर दिया जाए डिवाइड बाय उसकी टोटल पॉपुलेशन से, है ना, तो उसी को कहते हैं हम क्या, पर कैपिटा इनकम, ठीक है, प्रति व्यक्ति आय, या मैं कहूँ एवरेज यानी औसत आय, ठीक है, प्रति व्यक्ति आय औसत आय सेम ही बात है। कैसे निकालते हैं कि देश की कुल आय, जितने भी देश की कुल आय है उसको डिवाइड कर दिया जाए, मतलब जितने भी देश में कुल लोग हैं उन्होंने जितनी भी इनकम कमाई है उसको डिवाइड कर दिया जाए जितने भी लोग रह रहे हैं। मान लो एक देश है उसमें पाँच लोग रह रहे हैं और सारे के सारे लोग जो हैं वो सौ रुपये कमाते हैं, ठीक है, और सौ सौ रुपये कमाते हैं, तो अब क्या है कि अब हमने क्या किया कि सौ प्लस सौ प्लस सौ प्लस सौ प्लस सौ सौ प्लस सौ यानी पाँच बार, नहीं पाँच सौ डिवाइड बाई कितने लोग हैं, टोटल पॉपुलेशन कितनी है पाँच, तो हमारी प्रति व्यक्ति आय कितनी निकल गई सौ, ठीक है, ये समझ आ गया आपको, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि एच डी आई मानव सूचकांक जो रिपोर्ट है आपकी याद होगा, उसमें हम किस किस चीज़ को लेते हैं? साइंस को, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ऐसा कुछ नहीं है, information technology, communication, investment, finance और टेक्नोलॉजी, ऐसा कुछ नहीं लेते। मैं आप बता दूं, जब आपका मानव सूचकांक रिपोर्ट बनाई जाती है तो उसमें क्या-क्या चीज़ें, हेल्थ, स्वास्थ्य, एडुकेशन यानी साक्षरता और इनकम, ठीक है, वो भी देखा जाता है। बट जब वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक सिर्फ और सिर्फ इनकम देखता है, बट अगर मैं मानव सूचकांक रिपोर्ट की बात करूँ तो वो सारा का सारा देखता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि जो एनवायरनमेंट का नुकसान हो रहा है ना, वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि एक राज्य तक रहेगा और एक देश तक रहेगा। एनवायरनमेंट का नुकसान हर कंट्री को अफेक्ट करता है। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर सकते हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट कर सकते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट कर सकते हैं, नेशनल डेवलपमेंट कर सकते हैं। उसके लिए हम टिकाऊ विकास कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं टिकाऊ विकास कहते हैं। तो इसका आंसर है सी, टिकाऊ विकास का मतलब ही होता है। अब टिकाऊ विकास का एक और नाम था, अब वो आप नाम मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है, जिसमें हम क्या करते हैं, एक ऐसा विकास करना जिससे एनवायरनमेंट को भी कोई नुकसान ना हो और आने वाली पीढ़ी के लिए भी संसाधन बचे रहे, इसे ही कहते हैं टिकाऊ विकास, ठीक है। तो ऐसा करके आप एनवायरनमेंट से, एनवायरनमेंट को ख़त्म होने से बचा सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि इसमें से कौन सा है जो ऑर्गेनाइज यानी संगठित क्षेत्र में आता है। आपको पता है ना संगठित क्षेत्र क्या होता है, जिसमें लोगों को प्रॉपर जॉब ट्रेनिंग मिलती है, सैलरी रेगुलर होती है, हर महीने सैलरी मिलती है, ठीक है, पेड लीव होती है, यानी अब छुट्टी करोगे तब भी आपको पैसे मिलेंगे, है ना, और ऑफिशियली भी छुट्टी होती है, इंश्योरेंस वगैरह सारी की सारी फैसिलिटी मिलती है। तो इसमें से कौन सा है जो संगठित क्षेत्र का एग्जाम्पल है, वो है ये इंजीनियर। इंजीनियर जो है उसे सारे के सारे एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट मिल रहे हैं, अपनी जॉब के सारे के सारे बेनिफिट मिल रहे हैं। इससे पता चलता है कि वो संगठित क्षेत्र में काम करता है। एक डेली वेज वर्कर नहीं जी, एक टेलर नहीं, एक प्राइवेट स्कूल में काम करने वाला क्लीनिंग स्टाफ नहीं, ये कोई भी organise inorganise sector, sorry organise sector में यानी संगठित क्षेत्र में नहीं आता, क्योंकि अगर हमारा क्लीनिंग स्टाफ स्कूल का कोई छुट्टी करता है तो उनकी भी पे स्केल पे कटौती होती है, ठीक है। बट अगर टीचर की बात करें तो टीचर आप कह सकते हो कि वो जो है वो ऑर्गेनाइज यानी संगठित क्षेत्र में काम करते हैं, उनको सैलरी दी जाती है प्रॉपर, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपको याद होगा कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, ठीक है, जिसको हम कहते हैं मनरेगा, 2005 सितंबर में लॉन्च हुई थी, जिसमें यह बोला गया था कि जो भी बंदा काम करना चाहता है गांव में, ठीक है, और अगर वो मनरेगा के लिए अप्लाई करता है तो 365 दिन में से 100 दिन तक तो उसको काम सरकार देगी ही देगी, और अगर नहीं दे पाती तो उसे बेरोज़गारी भत्ता मिलेगा जितने दिन के लिए उसे काम नहीं दे पाती। मान लो मैं अप्लाई करता हूँ, फिर को सरकार सिर्फ 90 दिनों तक काम दे पाती है, 10 दिनों तक काम नहीं दे पाती, है ना। 365 दिन में से 100 दिन तो देना ही देना है, बट वो 90 दिन दे पाती है। तो वो जो 10 दिन है उसके लिए जो सरकार है मुझे वो बेरोज़गारी भत्ता देगी, ठीक है, कंपनसेशन देगी, मुआवजा देगी जिन जिन दिनों के लिए वो मेरे को काम नहीं दे पाई। ओके, नेक्स्ट है, ये पिक्चर दे रखी है, ठीक है, अब देखो कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर ये पिक्चर तो हमने देखी नहीं है ना। <laughs> ये देखो आपको इस पिक्चर को देखने की ज़रूरत भी नहीं है, मैं आपको बता दूँ। ऊपर देखो क्या लिखा हुआ है, इसमें ये लिखा हुआ है कि जर्मनी, जर्मनी के अंदर क्या किया गया था, एक रोमांटिक एरा के टाइम में रेवोल्यूशन वगैरह हुआ था, जिसमें जर्मनी के अंदर एक रूपक बनाया गया था। ठीक है, यानी जर्मन को एक लेडी की तरह दिखाया गया था, परसोनिफाई किया गया था। जब किसी चीज़ को देश की तरह दिखाया जाए तो इसी को ही हम कहते हैं रूपक। तो आपको याद है जैसे भारत में भारत माता होती है ना, वैसे ही जर्मन में क्या होती है, जर्मनी में क्या होती है, जर्मेनिया, मैंने आपको बताया था। और मारियान किसकी है जी, मारियान किसकी है, मारियान है हमारी फ्रांस की। फ्रांस की जो एलिगरी है यानी फ्रांस की जो रूपक है उसका नाम है मारियान। चलो जी 25 क्वेश्चन हो गए। और ये हमारा मैंने आपको बता दिया था कि जब जर्मनी जो था उसका एकीकरण हो गया था तो प्रूशिया का किंग ही किंग बना था जर्मनी का भी, जिसका नाम था William one, Kaiser William one. अब आप मेरे को देखो यहाँ तक 25 क्वेश्चन हो गए और ऐसे ही मैं बाकी क्वेश्चन भी अपलोड करूँगा आप कहोगे तो, क्योंकि यहाँ तक छब्बीस चौ पच्चीस क्वेश्चन तक अगर आपको समझ आया तो आप मेरे को बताना, ठीक है। तो हम आगे भी कंटिन्यू रखेंगे। और आपका कोई सजेशन हो कि सर आप लिख कर बता दो या ऐसे बता दो, तो वो भी आप मेरे को बता देना। बट मैं आपको बता दूं कि लिखने का कोई फ़ायदा होगा नहीं, क्योंकि ये सच में एक एक क्वेश्चन जो है वो MCQ की वीडियो में कवर है, वो जाकर आप देख सकते हो, सारी चीज़ें आपको कवर हो जाएगी, ठीक है। तो आई होप ये इस बात आपको समझ आ गई हो। बाकी हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, main point study टेंथ का एक टेलीग्राम चैनल है। टेलीग्राम बेसिकली एक ऐप है, डाउनलोड कर लेना, चार हज़ार बच्चे वहाँ पर होने वाले हैं, ओके। और नोट्स के लिए मैं आपको बता दूं, हिंदी मीडियम वाले बच्चों को खासकर दिक्कत आती है, तो main point study dot in website हो चुकी है पूरी, थोड़ा सा काम और रह गया, इसलिए मैं अभी ऑफिशियली एक अलग वीडियो बना के नहीं बता रहा, ठीक है। बट जल्दी ही वो भी जो बचा हुआ काम है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। बट बहुत सारे नोट्स अपलोड कर चुका हूँ मैं क्लास टेंथ के लिए, तो वो जाकर आप देख सकते हो, ठीक है। कोई दिक्कत आए तो मेरे को बता देना आप। बाकी आपको पता ही है कि आप मेरे को व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हो, बट शायद मैं रिप्लाई ना कर पाऊँ, बट मैं नंबर दे दूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, जिससे आप कांटेक्ट कर पाओ। बट देखो बहुत आ, कम चांसेस है कि मैं आपको आंसर कर पाऊँ, क्योंकि बहुत सारे मैसेज होते हैं, ठीक है। दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ ऐसे नहीं होते, सीधा हज़ार, दो हज़ार, अभी पता नहीं सोलह सौ मैसेज जो है वो पेंडिंग है, है ना। तो सॉरी सोलह सौ मैसेज नहीं, सोलह सौ चैट पेंडिंग है, सोलह सौ मैसेज भी नहीं है। तो इसलिए आप देख लेना, क्या पता मैं रिप्लाई कर दूँ, ठीक है, अगर मैसेज बिल्कुल सामने आ जाता है तो मेरे, है ना। तो इसलिए बाकी आप चाहो तो, और पहली बात तो मैं हमारे दूसरे चैनल भी है, जैसे आपको पता है main point tech मैं बता चुका हूँ, वहाँ पर मैं अर्निंग से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ, मेरे को ज़्यादा उसके बारे में एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर हम क्या इस एज में अर्न कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हो। मैं आपको बता दूँ बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो आपकी एज में मेरे से ज़्यादा अर्न कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं, आप कैसे कर सकते हो, इन सब के बारे में मैंने बताया। एक मैंने एक वीडियो भी डाली थी जिसमें मैंने बताया था कि मैंने जोमेटो से कैसे नाइन थाउजेंड रुपीज़ अर्न किए एक घंटे के अंदर अंदर, एक घंटे से भी कम के टाइम में।
उसकी भी अलग से वीडियो बना रखी है, मतलब सब कुछ अपलोड कर रखा है Main Point tech पे जाकर आप देख सकते हो। और भी है अलग अलग चैनल, जैसे मेन पॉइंट गेमिंग हो गया, ठीक है, यूनिक वर्ल्ड हो गया, एक ब्लॉगिंग चैनल भी है हमारा, मतलब अभी तक कुछ अपलोड नहीं किया, टाइम नहीं मिल पाता यार, बट उस पर जल्दी कुछ अपलोड करूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। बाकी नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for your support, bye bye.